नमस्कार सातियों, स्वागत आप सभी का हमारे यूटूब चैनल पर आप देख रहे हैं नौलेज अप्टुडेट चैनल हमारे साती कलेशा सेयत साब पूछ रहे हैं कि जब न्यूट्रल सेक्शन होता है और होजी के द्वारा जब कोचों में सप्लाई जाती है तो फिर न्यूट्रल सेक्शन में जब VCV ओपन कर देते हैं तब उन कोच में लाइटें पंखे कैसे चलते हैं ऐसी कैसे चलता है तो आज इस वीडियो में हम इसके बारे में बात करेंगे आईए देखते हैं नमस्कार सात्यों स्वागता है आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल पर आप देख रहे हैं नौलेज अप्टूडेट चैनल में आप चोटे चोटे वीडियो बनाकर आपका नौलेज अपडेट करता रहता हूं कमेंट करके कोई पूछता है उसका जवाब वीडियो बना दारा लोकोमोटी चल रहा है और उसके दवारा कोचेज में सप्लाई जा रही है तो नूट्रल सेक्शन आया तो सप्लाई तो कट हो गई तो देखे हर कोच में एक-एक बेटरी लगाई हुई है तो जब नूट्रल सेक्शन में वीडियो बन नहीं होते है उस बेटरी के द् बंद हो जाता तो वह तो चलेगा वह तो वैसे कट इन कट आउट होता रहता है तो जब वीसी भी ट्रिप किया न्यूटर सेक्शन में ऐसी उसे बंद हो गया कुछ सेकिंड हो के लिए बाद में वापस सप्लाइज जैसे चालू किया तो वैसे चालू हो जाएगा इस परकार लाइट है न्यूटर सेक्शन में बंद नहीं होती है कोच में अब बात करते हैं कभी एलेक्ट्रिक लोगों फैल हो गया तो है ना तो फैल हो गया तो फिर जादा देर तक लिए लाइट है चालू रहे कि लेकिन ऐसी कैसे चलेगा ऐसी तो 10-15 मिट अगर बंद रहा तो को चालू हो लें वाला नहीं है तो फिर डीजल के पावर कार को चालू कर दिया जाता है और वहां से सप्लाई कोचों को दे दी जाती है और ऐसी भी चालू हो जाते है इसलिए फैलियर का कोई चांस नहीं है इसलिए निश्चिंद रहें निश्चिंद होकर यात्रा करें तो इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए ज्ञान के साथ नमस्कार